चलिए, पिछली क्लासेस में हमने इनरोलमेंट नंबर जनरेट करना देखा था, है ना। इस इनरोलमेंट नंबर में भी हम क्या चाहते हैं कि वैल्यू हमारी नहीं आए, तो हमने इफ़ का formula यहाँ पर असाइन कर दिया था और इसी फॉर्मूले को हम बाकी सभी पर अप्लाई कर देते हैं। सॉरी, अप्लाई तो है ही ये, है ना, नंबर भी जनरेट है, लेकिन यहाँ वैल्यू नहीं है इसलिए। अब ये जो वैल्यू हमारी है यहाँ जो आ रही है, इस वैल्यू को हम यहाँ फीड नहीं करेंगे, ठीक है। तो इसका एक प्रोसीजर हम जनरेट कर लेते हैं कि ये वैल्यू हम एक एडमिशन पैरामीटर पर लें, यानी एक सिक्वेंशियली डेटा फीड करें और फिर यहाँ पर ये सेव हो जाए, क्योंकि ये हमारा परमानेंट लोकेशन है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि इसके लिए एक एडमिशन लेने का एक तरीका है, व्यवस्थित तरीके से हम इसको सेट कर लेते हैं। तो ये जो रो है यहीं पर हम कुछ रो यहाँ पर इंसर्ट कर लेंगे। इंसर्ट में राइट क्लिक करेंगे और इंसर्ट में जाएंगे और एंटर रो को सिलेक्ट करेंगे तो एक रो हमें यहाँ पर इंसर्ट करके मिल गया है। हमें और रो की आवश्यकता है, फिर से हम इंसर्ट करेंगे, एंटर रो ओके करेंगे, दो रो मिल गई है। यदि आप दो रो को सिलेक्ट करके, दो को सिलेक्ट किया और राइट क्लिक किया, इंसर्ट करेंगे तो सिस्टम क्या समझेगा कि इनको दो रो एक्स्ट्रा की आवश्यकता है, तो ऐसे चार रो हो गया। यदि आप चारों को सिलेक्ट करके और इंसर्ट करेंगे तो यहाँ पर चार और मिल जाएगी, <coughs> ठीक है। अब हमें, हमने यहाँ पर असल में किन किन फील्ड को फीड किया है, हमने टाइप कौन कौन सी की। तो यदि हम सीरियल नंबर की बात करें तो ये ऑटो जनरेटेड है, इनरोलमेंट नंबर भी ऑटो जनरेटेड है, लेकिन डेट ऑफ ज्वाइनिंग या डेट ऑफ एडमिशन कह सकते हैं, ज्वाइनिंग की अपेक्षा, क्योंकि हम एडमिशन की बात करते हैं यहाँ पर, तो डी ओ ए कर देते हैं। डेट ऑफ एडमिशन जो है ये हम फिट करते हैं कि एडमिशन कब आया, ठीक है, या कब लिया स्टूडेंट ने। तो एक तो ये फील्ड हो गया, एक नेम हो गया, father name, mobile number, course, address, ठीक है, ये हम फिट करेंगे, ठीक है, डेटा एंट्री के समय में। तो हम इन फील्ड को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से कॉपी, कंट्रोल सी भी कर लीजिएगा, यहाँ पे राइट क्लिक करके कॉपी कर लिया हमने। इसके बाद अब देखिए ये डेटा किस आधार पर है, कॉलम है। इस कॉलम वाले डेटा को हमें यहाँ पर फीड करना है, ऐसे डेटा है इसको ऐसे में फीड करना है, ठीक है। तो क्या करना है, यहाँ पर हम कर्सर रखेंगे जहाँ से आपको डेटा फीड करना है और यहाँ पेस्ट में जाइएगा, डायरेक्ट पेस्ट ना करते, कॉपी तो हमने डायरेक्ट कर लिया लेकिन पेस्ट हम डायरेक्टली नहीं कर रहे, ठीक है। और यहाँ आपको मिलेगा ऑप्शन ट्रांसपो, देखिए ट्रांसपो को सिलेक्ट करता, अभी क्लिक भी नहीं किया, जो डेटा हमारा डिफरेंट डिफरेंट कॉलम था वो एक ही कॉलम में, यानी रो वाइज या डेटा आप यहाँ पर फिट हो गया। ऐसा यदि किसी डेटा को रो वाइज लिया है और उसको कॉलम वाइज पेस्ट करना है तो आप कर सकते हैं, ठीक है। क्लिक करेंगे हम, ये डेटा हमारा यहाँ पर पेस्ट हो गया। आपको लगता है इसमें कि और भी कोई फील्ड होना चाहिए तो आप फील्ड ऐड कर सकते हो। जैसे हम यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन चाहते हैं, आ, डेट ऑफ बर्थ हमने यहाँ पे नहीं लिया है, हम एक, एक फील्ड और इसमें चाहते हैं डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, ताकि स्टूडेंट का हमारे पास रिकॉर्ड में डेट ऑफ बर्थ भी रहे। तो हम यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे, रो एक इंसर्ट कर लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पर हम डाल देते हैं डीओबी, ठीक है, और जो डीओबी है वो कहाँ डाली हमने, मोबाइल नंबर के बाद, तो यहाँ पर भी हमें फील्ड चाहिएगा, तो यहाँ पर हम, अ, राइट क्लिक कर इंसर्ट में अब क्या सेलेक्ट करेंगे, कॉलम। कुछ formula लगे क्या, the prevent possible loss of data. अच्छा, हमने क्या पूरा कॉलम शायद सिलेक्ट हो गया हमारा वैल्यू के कारण, तो बोल रहा है डेटा आपका लॉस होने की संभावना है इसमें। तो ऐसी स्थिति में क्या करिए, क्योंकि हमने पूरा सिलेक्ट नहीं करते तो वो एडजस्ट कर लेता, तो आप ऐसे डेटा को सिलेक्ट करिए और पूरा कहाँ से चाहिए हमें, अ, मोबाइल नंबर के बाद, यानी यहाँ से, ठीक है, तो यहाँ से हम डेटा को सिलेक्ट करेंगे इतना, और या तो कट कंट्रोल एक्सेस कट करिए या ऐसे उठा करके इस, इसमें रख दीजिए आप इसको, तो एक कॉलम एक्स्ट्रा आगे बढ़ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर हम डाल देंगे डीओबी, ठीक है। अब यहाँ पर भी हमारा ये वैल्यू नहीं होगा, ठीक है। अब हमें ये कंडीशन जो लगानी वो नेक्स्ट सेल्स लगानी, यानी जी की जगह एच, तो यहाँ पर जहाँ जी लिखा हुआ है, जी कहाँ लिखा हुआ है, ये जी इलेवन, ठीक है, इसकी जगह क्या कर देंगे हम एच इलेवन, ठीक है, तो ये आ जाएगा एच की वैल्यू, और इसको फिर डबल क्लिक करके हम अप्लाई कर देंगे। इसके साथ ही साथ हम थोड़ा सा इसमें भी और करेक्शन कर लेते हैं कि इसका कलर फॉर्मेट हम यहाँ पर सेट कर दें, जो भी आप कलर चाहें वो चीज़, वो सॉरी वो कलर आप ले लीजिएगा, ठीक है। और इसको थोड़ा हाईलाइट कर देंगे। ऊपर भी हम नाम वगैरह थोड़ा सा लिखना चाहेंगे व्यवस्थित तरीके से, तो आप यहाँ पर और कॉलम, अ, सॉरी रो इंसर्ट कर लीजिए, ठीक है, ये हमने डाल दिया है। कोई भी कलर ले लीजिए जो आपको लगता है, जैसे हमने ले लिया। और यहाँ हम इंसर्ट कर लेते हैं, इंसर्ट में जाएंगे, शुभम अकेडमी हमने लिख दिया।
इसका भी आप चाहें तो कलर थोड़ा सा डिफरेंट कर सकते हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पर डेटा टाइप करें और वो यहाँ पर सेव हो, ये हम चाहते हैं। ठीक है, यानी हम डेटा फीड यहाँ पर करेंगे, जो भी एडमिशन आएगा और उस डेटा को हम यहाँ चाहेंगे। जैसे क्लिक करें, डेटा हमारा यहाँ पर डेटाबेस में सेव होता जाए। आपको लगता है कि थोड़ा सा और इसमें स्पेस होना चाहिए तो आप यहाँ पर इंसर्ट रो कर लीजिएगा। ज़्यादा स्पेस लेना है तो वो भी आप कर सकते हैं। जैसे हम दो की बजाय चार रो का स्पेस छोड़ देते हैं, इतना हमारे लिए सफिशिएंट होगा। ठीक है, और इसका जो कलर है वो हम सेम कलर कर देते हैं। ठीक है, <clears throat> ऐसा हम चाहते हैं। तो यहाँ पर डेट ऑफ एडमिशन, तो हम ये चाहते हैं डेट ऑफ एडमिशन ऑटोमेटिक आ जाए, क्योंकि जैसे आज एडमिशन हो रहा है तो आज की डेट होगा, हर दिन की अपनी डेट होगी, तो हमें डेट टाइप ना करना पड़े। तो इसके लिए आप यहाँ पर formula असाइन करिएगा इक्वल डेट का, सॉरी डेट ना करके टू डे का लगाइएगा। ठीक है, टू डे कोष्टक बंद करेंगे, देन एंटर करेंगे। तो ये क्या करेगा, सिस्टम की जो भी डेट होगी, जैसे आज सिस्टम की डेट अठारह तीन है तो यहाँ पर अठारह तीन आ जाएगी। कल ऑटोमेटिक सिस्टम की डेट चेंज होगी तो आपको यहाँ पर भी डेट चेंज मिलेगा, यानी आपको डेट चेंज यहाँ पर नहीं करना पड़ेगा, ऑटोमेटिक डेट यहाँ पर आ जाएगी। क्या करना पड़ेगा, तो हमें यहाँ पर नाम फीड करना है। ठीक है, जैसे मैंने अपना नाम डाला, फादर नेम डाला, ठीक है, मोबाइल नंबर डाले, डेट ऑफ बर्थ डाला, ठीक है, कोर्स हमने अपना डाला। अब कोर्स भी हमें टाइप ना करना पड़े ऐसा चाहते हैं तो आप यहाँ पर ड्रॉप अप बना सकते हैं कि हमें सिर्फ सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाए। ठीक है, तो क्या करिएगा, यहाँ पर सेल एड्रेस रखा है हमने, इसके बाद डेटा मेन्यू में जाइएगा। ठीक है, डेटा मेन्यू में आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेटा वैलिडेशन, इसको क्लिक करिएगा, डेटा वैलिडेशन पे जाइएगा और यहाँ एनी डेटा है, एनी डेटा की जगह आप सिलेक्ट करिएगा लिस्ट। ठीक है, तो लिस्ट में सोर्स पूछेगा कि क्या चाहते हो, तो हम चाहते हैं यहाँ पर DCA comma PGDCA comma Tally, caps lock हमारा ऑलरेडी ऑन था, DCA comma D C A comma P G D C A comma comma लगाइएगा तभी नेक्स्ट कोर्स मांगेगा, मानेगा उसको, नहीं तो वो एक ही कोर्स मान लेगा। ठीक है, ओके करेंगे तो यहाँ पे ड्रॉप डाउन आ जाएगा। इस ड्रॉप डाउन में से आप कोर्स सेलेक्ट कर लीजिए। एड्रेस हमें टाइप करना ही होगा, ठीक है, ऐसा हमने टाइप। अब ओनली टाइप कर देने मात्र से डेटा यहाँ नहीं आ जाएगा, इस डेटा को यहाँ से उठाना है और यहाँ हमें फिट करना है। ठीक है, यहाँ फिट करना है तो इसके लिए हम एक मैक्रो रिकॉर्ड करेंगे। मैक्रो वही है जो हमने एम एस वर्ड में पढ़ा था, वही मैक्रो यहाँ पर रिकॉर्ड करना है, लेकिन स्टेप को हमें समझ के चलना पड़ेगा। हम क्या करेंगे, मैक्रो के दौरान हम इसको बताएंगे कि भाई यहाँ से डेटा उठाना, इसको सेलेक्ट करना, इसको कॉपी करना, कॉपी करने के बाद यहाँ पर जाना। अब यहाँ पर हो सकता है कि पहले से वैल्यू हो, जैसे यहाँ से हम चले तो यहाँ से यहाँ यदि वैल्यू नहीं होगी, यदि एक वैल्यू, जैसे हमने एक वैल्यू फिट कर रखी है, तो यहाँ से हमने कर्सर रखा और यहाँ से कंट्रोल डाउन किया, कंट्रोल के साथ डाउन करेगा तो क्या करेगा, लास्ट डेटा पे पहुंच जाएगा। अभी यहाँ से चला, यहाँ लास्ट डेटा, यदि यहाँ होगा तो फिर यहाँ से सीधे यहाँ आएगा, यहाँ लास्ट है तो सीधे यहाँ से यहाँ आएगा, तो वहां जाकर के फिर वैल्यू को पेस्ट करें। ठीक है, तो ये हमें स्टेप का थोड़ा सा इसमें ध्यान रखना है, यानी आपको एक वैल्यू यहाँ से पहले से फिट करके रखना है। यदि आपकी वैल्यू यहाँ पे सपोज करिए नहीं है, ठीक है, ये वैल्यू नहीं है, और यहाँ आपने कर्सर रखा, यहाँ से कंट्रोल डाउन किया, कहाँ पहुंच जाएगा, लास्ट, तो लास्ट है, तो हमें क्या करना है, लास्ट में नहीं पहुंचना है, क्योंकि लास्ट के बाद यदि हम चलेंगे तो यहाँ पे वैल्यू पेस्ट होगी क्या इसके बाद नहीं होगी, ठीक है ना। तो <coughs> हमें क्या करना है, एक वैल्यू यहाँ पे फिट, कोई भी वैल्यू फिट करके रखना। आप जब यहाँ से कंट्रोल डाउन करेंगे तो लास्ट पूछेगा, इसमें जो भी लास्ट है, जैसे 10 एडिशन पहले हो गए तो 10 के बाद अगला क्या, 11, हमें वो यहाँ पर फिट करना है। चलिए, तो अब इसके लिए हम एक मैक्रो रिकॉर्ड करते हैं। मैक्रो के लिए डेवलपर का सिलेक्शन करेंगे। डेवलपर यदि आपके सिस्टम में नहीं आ रहा है तब आप फाइल में जाएंगे, ऑप्शन में जाएंगे, यहाँ पर आपको, अ, मिलेगा ये कस्टमाइज रिबन। इस कस्टमाइज में डेवलपर को चेक लगा देंगे। यदि डेवलपर चेक नहीं होगा तो फिर डिस्प्ले यहाँ पे नहीं होगा, इसलिए आप पहले डेवलपर को इनेबल कर लेंगे। ठीक है, डेवलपर इनेबल हो जाने के बाद डेवलपर में जाएंगे और यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा मैक्रो का, रिकॉर्ड मैक्रो। ठीक है, रिकॉर्ड मैक्रो को क्लिक करेंगे। अब इस मैक्रो से कर क्या रहे हैं, क्योंकि हमें कई मैक्रो की आवश्यकता यहाँ पे लगेगी, तो हम इससे एडमिशन ले रहे हैं, तो इस मैक्रो का नाम क्या डाल देंगे हम, एडमिशन। ठीक है, एडमिशन हमने दिया, ओके को क्लिक करेंगे, <coughs> मैक्रो रिकॉर्डिंग चालू है, लेकिन वर्ड जैसा आइकॉन यहाँ पे टैब का आइकॉन यहाँ पे नहीं बनेगा। यहाँ कैसे पता करेंगे, तो ये स्टॉप रिकॉर्डिंग लिखा मतलब कि इसका मैं रिकॉर्डिंग चालू है, तो जो चालू है उसको बंद ही कर सकते हैं। ठीक है, तो रिकॉर्डिंग हमारी चालू है। अब इस चालू के दौरान क्या करें, तो बोले सबसे पहले इस वैल्यू को सिलेक्ट करें, तो हमने सिलेक्ट कर दिया। सिलेक्ट करने के बाद कॉपी करें, वो भी कॉपी करेगा।
कॉपी करने के बाद क्या करें, तो हम किस आधार पर, कहाँ, कौन सी फील्ड से एडमिशन ले रहे हैं, डेटा फीड कर रहे हैं, डेट ऑफ एडमिशन, ठीक है। तो हम एडमिशन वाले पैरामीटर को यदि यहाँ से सिलेक्ट करेंगे फिर यहाँ चलेगा वो, तो इसको छोड़ देगा, मतलब सब गड़बड़ कर देगा। तो हमें ये डेटा भी फीड करना है, तो जिस फील्ड से आपको डेटा फीड करना है उस फील्ड को सिलेक्ट करिए। तो सिस्टम क्या करेगा, ये एड्रेस पकड़ लेगा, सी सिक्सटीन पर जाएगा हमेशा, ठीक है। इसके बाद हम कंट्रोल डाउन करेंगे, कंट्रोल डाउन करेंगे तो कहाँ पहुँच जाएगा, लास्ट डेटा। इसके बाद एक विशेष ध्यान रखिएगा, लास्ट डेटा के ऊपर पेस्ट नहीं करना है, उसके बाद करना है पेस्ट, ठीक है। तो जो भी लास्ट डेटा पहुँचा उसका एक रिफ्रेश जनरेट करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन होता है यूज रिलेटिव रेफरेंस, यानी उस सेल से रिलेशन जनरेट करके और उसका एड्रेस पास करें, ठीक है। क्योंकि मैक्रो में जो प्रोग्राम होता है उस प्रोग्राम में क्या करता है वो, इस बार जो रिकॉर्ड किया है उसका एड्रेस मेमोरी में सेट हुआ है सी सेवनटीन, लेकिन अगली बार ये चेंज हो जाएगा। तो हमने कहा कि जो भी इससे रिलेटेड था, किससे, जो एंडिंग पॉइंट था, उससे एक नया एड्रेस जनरेट करे, ठीक है। इसलिए हमने इसको इनेबल कर लिया। और ये इनेबल कब करेंगे, यहाँ पहुँचने के बाद ही इनेबल करना है, हर कभी नहीं करना, हर एक स्टेप को फॉलो करना पड़ेगा। तो यहाँ आपने रिलेटिव रेफरेंस ऑन किया, इसके बाद अब आपको डाउन प्रेस करना है। पहले हमने कंट्रोल डाउन प्रेस किया, डाउन प्रेस करने से क्या होगा कि इस लास्ट सेल में आने के बाद उसके जस्ट नीचे जाएगा। यदि यहाँ से आपने कंट्रोल डाउन कर दिया तो क्या करेगा, सबसे नीचे चला जाएगा। तो हमें कंट्रोल डाउन नहीं करना है, ओनली एरो डाउन करना है। एरो डाउन करने के बाद यहाँ कर्सर आ गया, इसको डायरेक्ट पेस्ट अब भी नहीं करना है, क्योंकि डेटा हमारा किस आधार पर है, रो एक ही कॉलम में है, अलग अलग रो में है, जबकि यहाँ पर आप अलग अलग कॉलम में डालना है, ठीक है। तो इसके लिए हम जाएँगे होम में, पेस्ट में, और पेस्ट में पेस्ट स्पेशल को सिलेक्ट करिएगा, क्योंकि यहाँ पर ये जो डेट है ये कैसे आई है, एक फॉर्मूले से आई है। यानी अभी हमारा डेटा जो है उसमें बाकी तो सब ठीक है, एक डेटा ऐसा है जो फॉर्मूले की पोजीशन में है, टुडे की स्थिति में है, तो वो formula है, formula से वैल्यू जनरेट हो रही है। यदि डायरेक्टली आपने पेस्ट कर दिया तो डेट चेंज होते ही ये डेट सब चेंज नहीं हो जाएगी। यहाँ तो डेट चेंज करनी है, अठारह के बाद उन्नीस करना है, लेकिन यहाँ जो पहले से एडमिशन हो गया उनकी, जिसके अठारह को एडमिशन हो गया तो अठारह ही रहे, जिसका उन्नीस में हो रहा है उन्नीस रहे, डेट चेंज नहीं करना। नहीं करना है तो हम इसको बोलेंगे कि वैल्यू को पेस्ट तो करे, लेकिन किस स्थिति में, सिर्फ वैल्यू। यहाँ क्या है, formula, यहाँ क्या आएगा, ओनली वैल्यू, हम उसको चेक भी करेंगे। इसके साथ ही साथ यहाँ पे वही ऑप्शन ट्रांसपो है, ट्रांसपो ने जो डेटा हमारा एक कॉलम में उसको अलग-अलग कॉलम में पेस्ट करना है, ठीक है। देखिए आप ओके करते ही क्या होता है, डेटा हमारा इस स्थिति में आ गया है। और कहाँ तक आया, जितनी हमारी फील्ड थी, रजिस्ट्रेशन को छोड़ दिया। क्लियर है, कोई दिक्कत इसमें नहीं, ठीक है।
फील्ड वो कर लेंगे, वो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा वो। अब इसको अनसेलेक्ट भी करना है। अनसेलेक्ट करने के बाद नया एडिशन लेंगे तो क्या ये पुराना रहे यहाँ पर? नहीं रहे। यानी यहाँ पे जब डेटा आ गया तो यहाँ पे रखना है क्या? नहीं रखना। नहीं रखना तो फिर इसको बोलिएगा कि भाई एक काम करना, यहाँ से अब ध्यान रखना, ये जो है ना डेवलपर में यूज रिलेटिव, इसका यूज सिर्फ हमें डेटा पेस्ट करने तक था, इसको बंद कर देना, नहीं तो हमेशा एक नया एड्रेस पास करेगा यहाँ पे भी। बंद करने के बाद हम कहेंगे कि अब इस डेटा को यहाँ से डिलीट कर दे। हमने पहली वाली सिलेक्ट क्यों नहीं किया? क्योंकि ये हमें टुडे का formula हमेशा चाहिए, तो उसको हम डिलीट नहीं करेंगे, क्योंकि वो तो ऑटोमेटिक चाहिए। डिलीट कर दोगे फिर ऑटोमेटिक आएगा क्या? नहीं आएगा। तो हमें जो हमने फीड किया था वो डेटा हमने डिलीट कर दिया। इसके बाद स्टॉप रिकॉर्डिंग कर देना। ये हमारा काम हो गया, बहुत आसान, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, उस मैक्रो का यूज कैसे करें, तो यहाँ पर एक बटन असाइन कर लेते हैं, एक शेप में जाएँगे और एक शेप ले लेंगे, जो भी आपको लगे, जैसा लगे, स्क्वायर आप लेना चाहे, स्क्वायर राउंडेड लेना, जैसा भी लगे, जो कलर लेना चाहे वो ले लेना आप। और इसका नाम हम डाल देते हैं, क्या कर रहे हैं हम इससे, सेव कर रहे हैं डेटा को, तो हम नाम भी डाल देते हैं इसका सेव। राइट क्लिक करके डेटा पे जाकर के सेव किया हमने, ठीक है। अ, इसका अलाइनमेंट भी आप चाहो तो सेट कर देना, जैसे सेंटर में डेटा आ जाए, साइज में थोड़ा बड़ा आ जाए, जो भी आपको फॉर्मेटिंग करना है, बॉर्डर वगैरह नहीं चाहते हो, जो भी है। अब हम इसी पर राइट क्लिक करेंगे, शेप के ऊपर राइट क्लिक किया है, कहाँ जाएँगे, असाइन मैक्रो, एडमिशन नाम का मैक्रो मिलेगा आपको। कब मिलेगा ये? जब रिकॉर्ड किया आपने, रिकॉर्ड नहीं करोगे तो नहीं मिलेगा, ठीक है। ओके को क्लिक करेंगे, ये मैक्रो इसमें आ गया है। अब हम एक और एडमिशन लेते हैं, कोई भी अपना नाम बता दीजिए। प्रदीप, प्रदीप, पिताजी का नाम, मोबाइल नंबर कोई भी डाल देता हूँ, डेट ऑफ बर्थ कोई भी डाल देता हूँ। क्या है डेट ऑफ बर्थ बोल ही दो, सत्रह जीरो चार दो हज़ार तीन। Course D C A P G C A, D C A. अब डी सी ए में टाइप भी कर दिया है और चाहो तो ड्रॉप ऑफ से भी ले सकते हो आप, लेकिन गलत टाइप करोगे तो नहीं करने देगा। जैसे डी डी ए आपने टाइप कर दिया, एरर दे देगा, ठीक है। तो आपका कोर्स आप यहाँ से डी सी ए लें, एड्रेस जो भी हो डाल देते, ठीक है। ये हमारी फील्ड हो गई। क्या करेंगे हम, सेव। कुछ घटना घटी, वो जो फ्लश हुआ ना हल्का सा, वो जो मैक्रो हमने स्टेप बाय स्टेप किया था वो यहाँ पे चला है। जैसे इसको क्लिक किया, कुछ घटना घट रही है, ये वही कर रहा है, पर इसकी स्पीड तुरंत, वो तो पहले से रिकॉर्ड है, क्लिक करते ही उठा के उसने डेटा को यहाँ पर डाल दिया। अब देखो ये हर बार डेट आ रही है, बाकी खाली है बाकी चीज़ें फिलहाल के लिए हम इनको डिलीट कर देंगे। अब ये ऐसा क्यों आया? क्योंकि इसका जो वैल्यू का फॉर्मेट है वो नंबर है। तो आप यहाँ से डेटा को सिलेक्ट करिए, कंट्रोल शिफ्ट एरो डाउन, तो ये पूरे दस लाख सेलेक्ट हो जाएंगे। कंट्रोल शिफ्ट एरो डाउन के साथ में वहीं से सिलेक्ट होता आएगा। और इस फॉर्मेट में जाकर के यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा डेट, डेट में शॉर्ट डेट ले लेते हैं तो डेट के फॉर्म में आ जाएगा। जैसा आप अभी यहाँ पे बोल रहे थे, तो यहाँ पे भी क्या करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट डाउन और जनरल है, ये जनरल वैल्यू को आप कर दीजिए शॉर्ट डेट, ये डेट आ जाएगी। सत्रह चार ही बताया था। मोबाइल वाले मामले में क्या है, ये एडजस्ट नहीं कर पाता तो डबल क्लिक कर दीजिए आप इसको, पूरा नंबर फिट हो जाएगा। अब चाहें तो एक और एडिशन आप ले सकते हैं, बताइए कोई बता दो। रानी, रानी वैसे डाल देता हूँ बाकी की चीजें, ठीक है। तो रानी का हम एडिशन ले रहे हैं, कहाँ आना चाहिए? प्रदीप के बाद आ गया क्या? नंबर ऑटोमेटिक जनरेट हो गया। अब नंबर एक दो तीन के फॉर्म में आना चाहिए, तो यहाँ सोलह आ रहा है, क्या करेंगे हम? अब करेक्शन कर देंगे, यानी इसमें माइनस पंद्रह कर देंगे तो एक आ जाएगा। क्या सोलह करना है क्योंकि रो हमारी सत्रह है, है ना, सोलह आ गया एक, ठीक है। अब एक और चीज यहाँ पर जनरेट हुई है कि यदि ये सेशन, सेशन आप चाहें तो इस डेट में से निकाल सकते हैं, या एक फील्ड यहाँ पे सेशन की सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, कौन सा सेशन है वो भी हम यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। एक और चीज़ है कि कोर्स भी हमें बार बार सिलेक्ट करना पड़ रहा है, तो आप ये भी कर सकते हैं कि डेट ऑफ एडमिशन किस कोर्स में और किस सेशन में, ये तीनों फील्ड ऊपर रख लीजिए, इसके बाद फिर बाकी फील्ड रख सकते हैं। यानी डेटा एडिशन मॉडिफिकेशन हम अपनी आवश्यकता के अकॉर्डिंग रखेंगे कि हम चाहते क्या है, कैसा चाहते हैं, वो हम यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल इतना करिएगा, फिर हम करेक्शन कल करेंगे इसमें। अब क्या चाहते हैं, एक और चीज चाहते हैं कि जो हमारी कोर्स की फीस है वो यहाँ पर जो भी सिलेक्ट किया उसके हिसाब से उनकी कोर्स फीस आ जाए, ठीक है। अब कोर्स फीस आ कहाँ से जाए, तो हम एक सीट पर कोर्स फीस रखेंगे। अब ये हमारा क्या है, डेटाबेस। कौन सा डेटाबेस है, डीसीए पीजीडीसीए का मान लेते हैं। तो इस सीट का नाम भी एक राइट क्लिक करिएगा, रीनेम पे जाइएगा और इसका नाम आप दे सकते हैं डेटाबेस। हमारा कैप्स लॉक पे ऐसे चालू, डेटाबेस नाम दे दिया। ये क्या है? तो माना कि ये हमारा फर्स्ट पेज होम पेज कह सकते हैं हम इसको, ठीक है। और इस डेटाबेस को हम सबसे इधर लेके आएंगे, तो क्लिक करके और इधर अरेंज किया हमने, यहाँ पे रख लिया इसको, ठीक है। होम मेन सीट हो गई हमारी, जिस पर अभी कुछ भी नहीं है, ठीक है। लेकिन इसको हम डिजाइन कर सकते हैं मेन सीट को। इस पर हमने कलर कर दिया सबसे पहले तो ऐसा, और यहीं पर हम अपना पूरा डिटेल दे करके रखेंगे एकेडमी का और बाकी चीज़ें। यहाँ पर हम अपना कोर्स रख लेते हैं, जैसे हमने अपने कोर्स, कोर्स में कोर्स फीस रखते हैं, कोर्स फी, कोर्स क्या है हमारा, इधर फी लिख देंगे, ज़्यादा अच्छा रहेगा। एक तरफ कोर्स और एक तरफ फी। कोर्स में हमारा हो गया डीसीए, डीसीए की फीस हमारी बारह पाँच सौ, पीजीडीसीए इसकी फीस हमारी तेरह हज़ार पाँच सौ, सीपीसीटी इसकी फीस है चार हज़ार, टेली इसकी फीस है साढ़े तीन। ये कोर्स फीस हो गई, ठीक है। अब हम ये कोर्स फीस तो हमने होम पे डिजाइन की, लेकिन चाहते कहाँ हैं हम, यहाँ कोर्स फीस वाले मामले में चाहते हैं, ठीक है। तो इसके लिए एक बहुत अच्छा formula है, वो है VLOOKUP का। आगे हम बहुत यूज करने वाले हैं दो फॉर्मूले, एक होता है VLOOKUP और एक होता है एच लुकअप। VLOOKUP यानी वर्टिकल, जो डेटा को, ये हमारा डेटा वर्टिकल है, दूसरा डेटा हमारा हॉरिजॉन्टल रहेगा। तो जो डेटा हमारा हॉरिजॉन्टल रहे उसके लिए हम लगाएंगे एच लुकअप। लुकअप यानी सर्च करना, ठीक है। एच यानी हॉरिजॉन्टल सर्च करे, वी यानी वर्टिकल रिसर्च, सर्च करे। तो यहां पर हम कहा, यहां, यहां हम फिर चाहते हैं इस कोर्स के आधार पर, इसमें जो भी हमारा कोर्स होगा, जैसे इसमें पीजीडीसीएम टाइप कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ फीस चाहते, जहां फीस चाहते हैं वहां पर आप लगाइएगा VLOOKUP। अब VLOOKUP को अभी मैं यहाँ ना बताते हुए आपको यहीं बताता हूँ, बेसिक तौर पर बता रहा हूँ। जैसे सपोज करिए कि हमने यहाँ पर लिख रखा है डीसीए, और इस पूरी टेबल में एक टेबल है, चार पांच कोर्स है हमारे, इस पूरी टेबल में से इस डीसीए की हमें वैल्यू चाहिए, तो हम इसके आगे लगाएंगे इक्वल VLOOKUP लुकअप को formula कॉल किया, टैब बटन प्रेस कर देंगे तो बाकी टाइप नहीं करना पड़ेगा। मैं बार बार टैब बटन प्रेस कर देता हूँ, आप चाहे तो पूरी टाइप करिए या ऑटोमेटिक आ जाता है। जैसे हमने वी और एल टाइप किया तो VLOOKUP आ गया। अब इसको टाइप ना करना पड़े तो आप टैब बटन प्रेस कर दीजिए, ये ले लिया। अब बोल रहा है लुकअप वैल्यू, किसकी वैल्यू आपको लुकअप करना है, तो हमने कहा डीसीए की। कॉमा लगा है, हम भी कॉमा लगा देंगे। टेबल अरे, यानी वो टेबल बताइए जहां पर इसकी वैल्यू है, तो हमने यहां से इसको सिलेक्ट किया, यही है हमारी टेबल। ये टेबल बड़ा भी हो सकता है, पूरा बड़ा डेटा हो सकता है। तो हमने कहा कि एल टू से एम सिक्स, एल टू यहाँ से स्टार्ट हुआ और ये एम सिक्स, तो हमने रेंज या तो माउस से सिलेक्ट कर दो, टाइप कर दो, तो हमने ज़्यादा अच्छा माउस से सिलेक्ट करना समझा। कॉमा लगाएंगे, बोले टेबल का कॉलम इंडेक्स, टेबल अरे तो हो गया ही, अरे मतलब रो कॉलम से मिलकर बना होता है अरे, अरे हो गया। अब बोल रहा है इंडेक्स, यानी इसकी वैल्यू किस कॉलम की वैल्यू चाहते हो, तो ये पहला कॉलम है, ये दूसरा, ऐसे अधिक कॉलम हो सकते हैं। तो हमने कहा कि हम पहले की वैल्यू चाहते हैं दूसरे की। यदि आपने टेबल कॉलम इंडेक्स नंबर में वन डाल दिया तो क्या आएगा, खुद ही डीसी आ जाएगा। ठीक है, ये अपने आप में टेबल है, ऐसा नहीं कि ये कॉलम वन टू यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, आप कहाँ से करेंगे, जो आपने रेंज सेलेक्ट किया वो नंबर फर्स्ट माना जाएगा या सेकंड माना जाएगा। तो हमने यदि किया वन कॉमा, ये बोल रहा है कि वैल्यू आपको अप्रोक्सीमेट चाहिए या एग्जैक्ट मैच चाहिए, तो हमने कहा अप्रोक्सीमेटली मैच मैं करें तो इसके लिए देना जीरो, एग्जैक्ट मैच करने के लिए होता है वन, तो हमने दे दिया जीरो, कोष्टक बंद करेंगे, फिर एंटर करेंगे। तो डीसी की वैल्यू क्या आई, क्योंकि उसका कॉलम वही है। यदि आपने यहाँ पर टाइप करी है, सपोज करिए आपने टाइप किया सीपीसीटी, सीपीसीटी की वैल्यू सीपीसीटी, लेकिन हम चाहते हैं कि इस कॉलम की वैल्यू है, हम वन की तो नहीं चाहेंगे, हम चाहेंगे टू कॉलम, यानी उसकी फीस चाहते हैं। सीपीसीटी की फीस क्या आई, चार हजार। देखिए टाइप करिए डीसीए, टाइप करिए पीजीडीसीए, बात समझ में आ गई। टाइप करिए टैली, चारों कोर्स से टाइप करके बता दिए मैंने आपको, स्पेलिंग मिस्टेक कोई नहीं बताएगा, टैली भी नहीं करना पड़ेगा, Tally prime करना पड़ेगा। ठीक है, टाइप करते हैं हम Tally prime, आ गया। अब यही formula हम कहाँ लगाने वाले हैं, हमें यहाँ चाहिए कि हमें यहाँ नहीं चाहिए, हमें चाहिए इसमें, किसके आधार पर, इसके आधार पर। अब वैल्यू हमारी दूर दूर हो गई, पहले वही थी, लेकिन सीट भी अब चेंज हो गई हमारी, वैल्यू कहीं और है, तो क्या करना है, आराम से ध्यान से समझिएगा। Equal V lookup, lookup value क्या है, तो उन्होंने बोला ये कोर्स यानी एच सेवनटीन। अब आपका जरूरी नहीं कि एच में आए, आपका जहां से लोगे वहां मान आ सकता है। वैसे तो हमने सेम डेटा डिजाइन किया है, ठीक है ना। तो हमने कहा H seven comma table array, तो टेबल कहाँ है अब, होम पेज पर, तो आप इस होम को क्लिक करिएगा यहाँ से, आ गए होम पेज पे। इसमें कहाँ से? यहाँ से, इतने में ही है। आगे हो सकता है आपके और कोर्स है तो और ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, ज्यादा जगह लेने में कोई नुकसान नहीं है आपका, ठीक है। इतनी हमने सेलेक्ट कर ली, यानी कि एल थ्री से एम नाइन तक के बीच की वैल्यू है। कॉमा लगाएँगे, कॉमा लगाने के बाद कहाँ पहुँच जाएँगे? वापस हमारा डेटाबेस में, ठीक है। ये होम ऑटोमेटिक आगे लिखा क्योंकि सीट का एड्रेस है, सीट अब चेंज हो गई, पहले सिर्फ एल थ्री और एम नाइन आया था क्योंकि वो सेम सीट था, लेकिन अब सीट चेंज की, बोले होम सीट का एल थ्री से एम नाइन तक की वैल्यू। किस कॉलम की वैल्यू लाना चाहते हैं? दूसरे की। कॉमा लगा के क्या दे देंगे? टू कॉमा ज़ीरो अप्रोक्सीमेट के लिए। टू क्यों दिया है बात मालूम है? उसका कॉलम कौन सा है, ठीक है, इसलिए हमने दिया। एंटर करेंगे, क्या आ गई? अब हम सभी का चाहते हैं तो क्या हर बार VLOOKUP लगाएँगे? हम क्या करेंगे, उस फॉर्मूले को लागू करते हैं। तो फॉर्मूले को जब हम लागू करते हैं तो इसने क्या बता दिया? हैज ना। क्या यहाँ पर डीसीए नहीं है? है, तो फिर इसने ऐसा एरर क्यों देखी है, दे दिया। यहाँ पर तो बड़ी आसानी से दे दिया। अब असल में इस फॉर्मूले में देखिए एड्रेस कहाँ से लिया, एल थ्री से एम नाइन। यहाँ पर हम चलते हैं, एल थ्री में क्या है? डीसीए, जबकि पीजीडीसीए कहाँ मिला उसको? एल फोर में। तो कोई दिक्कत नहीं क्योंकि रेंज तो वही है। लेकिन आप सेकंड पोजीशन पे जाइए, जब आप यहाँ पर जाएँगे तो यहाँ कहाँ से वैल्यू उठाई इसने? एल फोर में। क्या एल फोर में डीसी है? डीसीए कहाँ है? एल थ्री में। यदि इसकी वैल्यू एल थ्री होती, यानी यहाँ पर एल फोर की जगह क्या होता? एल थ्री। यानी हमने जब फॉर्मूले को खींचा, सबके ऊपर लागू किया, तो यहाँ क्या आया? यहाँ देखो आप एल फाइव आया, क्योंकि जब हम फॉर्मूले को आगे की ओर लागू करते हैं तो सेल रेंज चेंज होता है। अब देखो इसमें यहाँ पर एच सेवनटीन है, यहाँ पर, यहाँ पर सब में अलग अलग है, क्योंकि यहाँ पर हम अलग अलग सेल की वैल्यू चाह रहे हैं, तो इसी में से उठा के दिया उसने, फॉर्मूले को आगे खींचा तो। लेकिन यहाँ पर क्या चाह रहे हैं? यहाँ पर यदि यहाँ भी चाहेंगे तब भी हम एल नाइन से ही चाहेंगे, एल थ्री से चाहेंगे, एल नाइन या एम थ्री क्या दे रखा है वो सभी में वही चाहेंगे। यानी हम क्या चाहते हैं कि इसका जो रेंज है वो इतना ही है, फिक्स है सभी के लिए। जब फिक्स है तो इसको फिक्स करना पड़ेगा, और इसको फिक्स करने के लिए अब फिक्स क्या करना है? ए सेवेंटीन फिक्स करना है क्या? नहीं, यहाँ पर एच सेवेंटीन नहीं ले, यहाँ पर तो एट ट्वेंटी का मान ले, यानी इस वैल्यू को फिक्स नहीं करना चाहिए लेकिन इसको फिक्स करना चाहे तो कीबोर्ड से आप यहाँ <coughs> लॉक के लिए एफ फोर प्रेस कर दें, क्या करना है? F4 प्रेस करते हैं, इसमें डॉलर का सिंबल लग जाएँगे। इसका मतलब है कि ये सेल रेंज लॉक हो गया है, अब वो चेंज नहीं होगा। ठीक है, ऐसा ही एंडिंग मान के लिए भी आप क्लिक करिएगा और F4 से लॉक कर दें। किससे? F4 से एंटर करिएगा। अब आप देखिए यहाँ पर L3 और यहाँ पे तो L5 है, हुआ ना चेंज। अब हम इसको लागू करते हैं, अभी चेंज मिल रहा है, आप चाहो तो देख लो। L7 है, यहाँ पर L11 है, ये नहीं हाल में, लेकिन अब हम फिर से इसको लागू कर रहे हैं। अब देखते हैं एड्रेस, यहाँ पर क्या है, L3 है, क्लियर है। यहाँ पर क्या है, सब जगह L3, ये मान चेंज होगा। अब यहाँ यदि आप जाएँगे तो ये यहाँ की वैल्यू देखेगा, यदि इसको भी फिक्स आपने कर दिया तो सब जगह यही देखेगा वो, सब जगह बारह हजार पांच सौ। यदि सपोज करिए कि आपने एच सेवनटीन को एफ फोर से लॉक कर दिया, ठीक है, और इसको फिर अप्लाई किया सभी के ऊपर, क्यों? क्योंकि इस सेल में भी वो सेल कौन सी देख रहा है, ए सेवनटीन, देख लो आप। अब जबकि हमारा सेल क्या है यहाँ पर, तो ये सेल देखे, तो जिसकी वैल्यू आप चेंज करना चाहते हो उसको लॉक नहीं करेंगे, जिसकी वैल्यू सेम चाहते हैं उसको लॉक कर देंगे। ठीक, तो हमें किसको करना है, यहाँ पर ये लॉक हटाना है। लॉक हटाने के लिए भी एफ फोर प्रेस करेंगे, दोनों डॉलर हटा दें, डॉलर आने ही चाहिए, कभी कभी एक डॉलर चाहिएगा एक नहीं चाहिएगा, वो आगे समझेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर अब हम फिर से इसको अप्लाई करते हैं। ठीक है, सपोज करिए कि हमारा एक कोर्स इसमें बढ़ गया, किसमें बढ़ गया, यहाँ हमारा कोर्स बी सी ए भी है, तो हम यहाँ पे क्या टाइप करेंगे, बी सी ए, और यहाँ पर उसकी फीस, माना कि उसकी फीस छत्तीस हजार तीन साल की। यदि यहाँ आपका कोर्स बढ़ता है, <coughs> कहाँ है हमारे कोर्स, यहाँ, अब इस कोर्स की फीस छत्तीस हजार आना चाहिए। क्या कोर्स हमारा, बी सी ए, अरे टाइपिंग मिस्टेक हो गया, बी सी ए। तो हमने एक्स्ट्रा रेंज सेलेक्ट कर लिया था इसलिए ऐसा हुआ। यदि आप यहाँ पर नाइन तक सेलेक्ट ना करके सिक्स तक करते तो ये नहीं आता, क्योंकि उस रेंज से बाहर हो जाता, उसके बाहर का नहीं आएगा, उसके अंदर तक आएगा। यानी यहाँ पर एम नाइन के बाद एम टेन में कोई वैल्यू होगी उसको ये नहीं लेगा। जितनी वैल्यू आपको लेना है उतने को आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। बात समझ में? इसको और आगे बढ़ाएँ कि थांबा थांबा बस।